Hello friends, welcome to RAS classes. तो यहाँ पर rpsc के द्वारा जारी RAS 2021 के नोटिफिकेशन में जो फॉर्म भरने की डेट थी उसे फ़िलहाल टाल दिया गया है और टालने का कारण बताया गया है टेक्निकल। तो टेक्निकल कारण क्या है इस पर देखिए आप, यहाँ पे आपके सामने जो आपको स्क्रीन पर लेटर दिख रहा है, ये लेटर लिखा है संयुक्त शासन सचिव सैनिक कल्याण विभाग को, और ये लिखा गया है लेटर है, आप जैसा कि देख सकते हैं निदेशक सैनिक कल्याण विभाग के द्वारा। और इसमें क्या मामला हुआ है तो आपको मैं संक्षेप में बताऊं कि इन्होंने इस लेटर में लिखा है कि राजस्थान के जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको आरक्षण का लाभ मिलता आया है, राजस्थान की जो भी भर्ती परीक्षा हो रही है, परंतु सरकार ने यहाँ पे RAS 2021 की भर्ती में अन्य राज्यों के भूतपूर्व सैनिकों को भी 5% दे रिजर्वेशन कोटे में लाभ दे दिया गया है, जिसका ये विरोध कर रहे हैं, क्योंकि अगर बाहर के भूतपूर्व सैनिक भी लाभ लेंगे तो इनके आरक्षण का होना कोई मतलब नहीं रखता। तो इस संदर्भ में इन्होंने मांग की थी कि इस भर्ती को फ़िलहाल जब तक ये संशोधन हटा ना दिया जाए तब तक के लिए टाल दिया जाए, और इसीलिए इस तरह का फैसला लिया गया है। हालांकि इस संबंध में एक और बात आ रही है कि इस बार rpsc में जिस तरह से ओबीसी वर्ग की सीटें नहीं है तो उस संबंध में भी एक विवाद चल रहा है। तो इन विवादों के कारण ही ये फ़िलहाल जो फॉर्म भरने की डेट है इसको टाली गई है। तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, हालांकि 5-7 दिन के अंदर आपको वापस ये सुधार करके फॉर्म खोल दिए जाएंगे और उसकी डेट दे दी जाएगी। तो इससे अपनी तैयारी को प्रभावित नहीं होने दे, जो आपका टेम्पो बना हुआ है उसे टूटने नहीं दे, क्योंकि ये 2-3 दिन की बात है और फिर से आपको फॉर्म भरने की इसमें अनुमति मिल जाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो में यही अपडेट करना था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।